ipl दो हज़ार बाईस के mega auction में csk टीम के द्वारा खरीदे जाने के बाद दीपक चाहर का आया है बड़ा बयान। धोनी और csk टीम को लेकर कह दिया है बड़ी बात। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ASK sports के एक और नई वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आखिरकार csk टीम के द्वारा खरीदे जाने के बाद दीपक चाहर ने csk टीम पर क्या दिया है बड़ा बयान और कौन सी कही है बड़ी बात। तो दोस्तों पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें और अगर आप भी आईपीएल मैचों को पसंद करते हैं और चाहते हैं कि जल्द से जल्द आईपीएल मैच शुरू हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और comment बॉक्स में अपनी पसंदीदा टीम का नाम बताना न भूलें। तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं दीपक चाहर का बड़ा बयान। दोस्तों इंडियन प्रीमियर लीग के मेगा ऑक्शन के नीलामी के पहले दिन बिके खिलाड़ियों में शामिल भारतीय ऑलराउंडर दीपक चाहर ने कहा है कि वह हमेशा ही चेन्नई सुपर किंग टीम के लिए खेलना चाहते हैं। चाहर को शनिवार को मेगा ऑक्शन में csk टीम ने चौदह करोड़ रुपए की बड़ी धनराशि में टीम में शामिल किया है। दोस्तों चाहर के लिए csk और राजस्थान रॉयल्स के बीच कड़ी टक्कर देखने को मिली थी। अंततः चेन्नई सुपर किंग टीम ने बाजी मार ली थी। csk के द्वारा खरीदे जाने के बाद टीम द्वारा ट्विटर पोस्ट किया गया जिसमें वीडियो ने चाहर ने कहा है कि csk में वापस आकर वास्तव में खुश हूं और मुझ पर भरोसा दिखाने के लिए माही भाई और प्रबंधन के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मैं किसी भी अन्य खिलाड़ी के साथ या टीम के साथ खेलने की कल्पना भी नहीं कर सकता था। मैं केवल csk के लिए खेलना चाहता हूं। आईपीएल से पहले दो हज़ार बाईस के मेगा नीलामी में ईशान किशन, श्रेयस अय्यर और दीपक चाहर शीर्ष पर थे। किशन को मुंबई इंडियंस ने पंद्रह दशमलव पच्चीस करोड़ रुपए में जबकि चाहर को चेन्नई सुपर किंग टीम ने चौदह करोड़ रुपए में खरीदा है। कोलकाता नाइट राइडर्स में अय्यर को बारह दशमलव पच्चीस करोड़ रुपए में खरीदा है और दूसरे lucknow के सुपर जायंट्स द्वारा दस करोड़ रुपए में खरीदे जाने के बाद अनकैप्ड खिलाड़ियों में आवेश खान सबसे महंगे बिकने वाले खिलाड़ी रहे हैं। दोस्तों वहीं बात करें चेन्नई सुपर किंग टीम के अन्य खिलाड़ियों के बारे में तो अब तक csk टीम में जो खिलाड़ी आए हैं उनके नाम इस प्रकार है: एवन ब्रावो, रॉबिन उथप्पा और दीपक चाहर। अभी csk टीम ने मात्र तीन ही खिलाड़ियों को खरीदा है। जबकि रिटेन लिस्ट की बात करें तो इसमें महेंद्र सिंह धोनी, ऋतुराज गायकवाड़, मोइन अली और रविंद्र जडेजा का नाम शामिल है। तो दोस्तों आज के अपडेट में बस इतना ही। आपको क्या लगता है अभी आगे और कौन कौन से खिलाड़ियों को csk टीम में वापस आना चाहिए? आप अपनी व्यक्तिगत राय हमें नीचे comment सेक्शन में बताएं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर करें तथा क्रिकेट जगत की जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।